नमस्कार साथियों, तो आज है सेकेंड सितंबर 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए क्लिक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाली शेयर वीवीएल की शेयर्स के बारे में। दोस्तों आपको याद होगा आज से तकरीबन कुछ हफ्तों पहले कंपनी स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था two is to five ratio में, और आप लोगों के बार बार कमेंट आता है कि क्या सर इसका एक्स डेट है, क्या रिकॉर्डेड है, और हर बार मैं आपको बताता हूँ कि देखिए कंपनी के द्वारा अभी कोई भी नोटिस नहीं आया। आज की डेट पे फाइनली वो नोटिस आ चुका है। आइए देख लेते हैं कब उसका एक्स डेट रिकॉर्डेड रखा गया। तो सबसे पहली बात, company two is to five ratio में स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था, जिसका रिकॉर्ड डेट कंपनी फिक्स्ड किया आज नोटिस देके एक्सचेंज को ट्वेल्व सितंबर 2024 को, यानी वो है आपका उम, कौन सा कौन सा आ, थर्सडे। तो उसके अकॉर्डिंग देखिए, आप अगर इलेवन सितंबर, अब मेरे बात को ध्यान से सुनिए, आप अगर इलेवन सितंबर या तो उसके पहले, मतलब इस हफ्तों में हो सकता है आपने मंगलवार खरीदा, बुधवार खरीदा, बृहस्पतिवार खरीदा, शुक्रवार खरीदा, डज not matter, eleven सितंबर या तो उसके पहले कोई भी डे पे आप परचेज कर सकते हो, आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे सिंपली ये स्प्लिट पाने के लिए। अच्छा, एक और सवाल यहाँ पे जुड़ जाता है कि sir two is to five ratio में स्प्लिट का क्या मतलब है? मतलब हम लोग तो वन इस टू फाइव में सुना है, वन इस टू टेन में सुना है, वन इस टू टू में सुना है, ये तो भाई नया सुनने को मिल रहा है two is to five ratio में। तो इसका मतलब ये है कि सपोज कोई शेयर होल्डर के पास दो वीवीएल की शेयर है और आप एलिजिबल हो, उस केस में आपको पाँच मिलेगा। तो इसके साथ एक और सवाल जुड़ जाता है कि सर मेरे पास दो नहीं है, मेरे पास तीन है, तो मैं क्या करूँ, मुझे क्या पॉइंट फाइव मिलेगा? तो जी नहीं, पॉइंट फाइव नहीं मिलेगा। ये बात मैं आपको मेरा अनुभव के अनुसार बता रहा हूँ, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था एक शेयर था मेरे पास एल्कल अमाइंस नाम करके, आप लोगों ने देखा होगा। एल्कल अमाइंस भी हूबहू two is to five ratio में स्प्लिट दिया था, मे बी दो हज़ार इक्कीस या तो बाईस में, मुझे एग्जैक्ट कौन सा ईयर याद नहीं आ रहा है, बट वैसे ही दिया था, ठीक है। तो उस केस में क्या हुआ था मैं आपको बताता हूँ। मेरे पास भी ऐसे ही ऑड नंबर पे था शेयर, तो ये जो पॉइंट वन, सपोज किसी के पास ये देखिए तीन शेयर है, तो उस केस में दो के साथ तो पाँच मिल जाएगा, और ये जो एक है ना उसके अगेंस्ट में आपको दो मिलेगा, और ये जो हाफ, ये जो पॉइंट फाइव का वैल्यूएशन शेयर प्राइस अनुसार वो आपके बैंक अकाउंट में सीधा क्रेडिट कर देगा कंपनी। क्लियर हो चुका है, तो यहाँ पे दिक्कत, अ, कोई नहीं है। तो एक और छोटा सा सजेशन मैं आपको दूंगा, बस इतना ही कि आपके पास अगर ऑड नंबर पे शेयर है ना, कोशिश कीजिए या तो एक रिड्यूस करने के लिए या तो एक बढ़ाने के लिए। मतलब सपोज किसी के पास, अ, तीन, अ, तेरह है, तो आप क्या करना कि एक बढ़ा लेना, चौदह कर लेना, या तो, अ, मतलब आपके पास कैपिटल नहीं है तो एक रिड्यूस कर लेना, तो ताकि आपके मन में कोई कंफ्यूज ना रहे, कंफ्यूजन नहीं रहे, ठीक है। बाकी देखिए अच्छी कंपनी ऑलरेडी अपना ऑल टाइम से बहुत नीचे आ चुका है, तो लॉन्ग टर्म के व्यू से जा सकते हो। ओके, नेक्स्ट दोस्तों जियो फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड तो आज आग लगा दिया मार्केट में, मतलब शेयर सुबह से ही थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव में चल रहा था, खासतौर से पौने तीन बजे के बाद ऐसा किया मतलब खा लिया कि सीधा सीधा आठ परसेंट ऊपर पहुंच गया। तो इसके पीछे जो मेन रीज़न है ये Jio financial to launch home loan soon. जी हाँ दोस्तों, company home loan, home loan provide करेंगे अपने कस्टमर्स को, और उसके बाद ऑब्वियसली कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ेगा, व्यापार बढ़ेगा, वैल्यूएशन बढ़ेगा, ऑब्वियसली स्टॉक प्राइस भी बढ़ेगा, उसके साथ साथ दिन प्रतिदिन इसका प्रॉफिटेबल जो ग्रोथ है वो भी हमें बढ़ता देखने को मिलेगा। अच्छा, जिस वजह से शेयर में तेज़ी देखने को मिला। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कुछ एनालिस्ट ने इसको कवर भी किया, जैसे कि एक एनालिस्ट ने मेंशन किया कि देखिए शेयर क्योंकि यहाँ पे बाइंग तीन सौ चालीस के लेवल पे और ऊपर की तरफ तीन सौ सत्तर चार सौ के आसपास जाने का एक पूरा पूरा पोटेंशियल है, ठीक है। अच्छा, उसके साथ साथ देखिए और भी बहुत सारे एनालिस्ट ने कवर किया, किसी ने कहा कि नीचे की तरफ सपोर्ट है तीन सौ बीस के आसपास और शेयर जो है अपसाइड टारगेट तीन सौ अड़सठ के आसपास पहुंच सकता है, प्रभुदास लीलाधर की तरफ से मेंशन किया। अच्छा, एक और एनालिस्ट है उनके द्वारा मेंशन किया नीचे की तरफ सपोर्ट लेवल है तीन सौ के आसपास और साढ़े तीन सौ के ऊपर अगर शेयर क्लोजिंग दे दिया, इनके अकॉर्डिंग साथ में ये भी लिखा है कि आगे तकरीबन तीन सौ साठ के आसपास जो कि एक ब्रेक थ्रू दे सकता है, ठीक है। ओके, तो और कोई यहाँ पे एनालिस्ट ने कुछ कहा? अच्छा, एक और एनालिस्ट ने मेंशन किया शेयर जो है नेक्स्ट कुछ महीनों के अंदर शॉर्ट टर्म बेसिस पे तीन सौ से लेकर तीन सौ सत्तर ये रेंज के आसपास ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब देखिए कंपनी अच्छी कंपनी जिनके पास भी शेयर है मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म की व्यू से जाना चाहिए। और देखिए शेयर आज भले ही आठ परसेंट की तेज़ी था बट अभी बहुत ज़्यादा अपसाइड मूवमेंट बाकी है, बिकॉज शेयर अपना ऑल टाइम हाई तीन सौ चौरानवे से एटलीस्ट काफ़ी नीचे है, ठीक है, यहाँ पे काफ़ी नीचे है। तो मेरे हिसाब से साढ़े तीन सौ का आंकड़ा पहले ब्रेक कर के ऊपर स्टेबल होना चाहिए, उसके बाद आराम से बाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे आरईसी लिमिटेड। आज आरईसी पीएफसी की शेयर थोड़ा सा करेक्शन हुआ, पीएफसी कितना zero point six one, REC कितना ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलता रहता है। बीच में तो काफ़ी हद तक यहाँ पे रिकवरी दे चुका है। बीच में तो हमने देखा था आपके आरईसी साढ़े पाँच सौ तक गिर गया था, वहाँ से ग्यारह बारह परसेंट की रिकवरी। इवन सिम पीएफसी के अंदर भी एक अच्छा रिकवरी देखने को मिला लास्ट दो तीन हफ्तों के अंदर। अच्छा, जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया यहाँ पे आप देख सकते हो, ब्रेनस्टन नाम तो आपने सुना होगा, एक ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी। तो ये सारे ब्रोकरेज कंपनी तो आपको तो मालूम होगा, एकदम ही खचरा टाइप का, मतलब समझ रहे हो ना कि जो सारे शेयर को परचेज करता है वो लोगों को बाइंग करने का रेटिंग देता है, जो सारे शेयर को ये लोग सेल करता है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कि एक्चुअली ब्रेनस्टेन की तरफ से ये इन्फॉर्म किया है कि बहुत सारे शेयर के अंदर प्रॉफिट बुकिंग किया, जैसे कि अदानी पोर्ट हो गया, भारती एयरटेल हो गया, एक्सिस बैंक हो गया। ये महीने की अपडेट के अनुसार आरईसी के अंदर परचेज भी किया, एसबीआई लाइफ के अंदर परचेज किया, डीमार्ट के अंदर परचेज किया। अब ज़रा सोच के बताइए, ये सारे ब्रोकरेज खुद परचेज कर रहा है और ये सारे शेयर को नीचे की तरफ गिरावट का रेटिंग भी दे रहा है, टारगेट भी दे रहा है। तो इसके पीछे रीज़न वही है, मैं अक्सर आपको कहता हूँ ना कि देखिए ब्रोकरेज, रेटिंग एजेंसी कंपनी, एनालिस्ट, ये सब के चक्कर में मत पड़ना। ये लोग सिर्फ अपना फ़ायदा छोड़ के और कुछ नहीं जानते। मेरे बात को देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा लग सकता है आपको भाई ऐसे क्यों बोल रहा है, बट ये रियलिटी है, ठीक है। मैं इतने सालों से देखता आ रहा हूँ तो उस रियलिटी को बेस करके मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो हमेशा कंपनी की बैलेंस शीट के साथ जाना चाहिए आपको। बैलेंस शीट कंपनी की जो बिजनेस है, अगर उसमें सब कुछ सही है तो डेफिनेटली जाए। तो आप देख सकते हो, चाहे आर ई सी की बात करें, पी एफ सी की बात करें, एक number balance sheet company maintain करता है, वैल्यूएशन अच्छा है, बड़े कंपनी है, डिविडेंड अच्छा देता है, और क्या चाहिए। अच्छा, डिविडेंड बोलने से दोस्तों आज याद हुआ, वेदांता लिमिटेड आज डिविडेंड के अनाउंसमेंट किया, जिसके ऊपर ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ। बहुत बड़ा डिविडेंड दिया, नहीं देखा तो ये वीडियो खत्म करने के बाद चैनल पे विजिट कीजिए, चेकआउट जरूर करना, ठीक है। ओके, बाकी देखिए आरईसी में जो मेरा स्टांस पहले से ही था कि अच्छी कंपनी है, आराम से लॉन्ग टर्म की व्यू से जाइए, बट हाँ शॉर्ट टर्म बेस पे हड़बड़ मत करना, पेशेंस आपको रखना पड़ सकता है और बहुत जल्दी I think share में एक अच्छा ब्रेकआउट आपको आगे दिखाई दे सकता है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे Infosys लिमिटेड, ढाई साल पुराना ऑल टाइम हाई को आज ब्रेक करके एक नया हाई पे शेयर पहुंच चुका है। कितना, एक बार दिखाता हूँ, एक हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये की लेवल पे, ठीक है। इसके पहले जो हाई था 1960 के आसपास, मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि लास्ट टाइम ये अपना ऑल टाइम हाई टच किया था। ये देखिए अप्रैल 2022 में उस दिन पे क्लोजिंग दिया तो 1903 रुपये पे, बट शेयर उस टाइम पे ऑल टाइम हाई टच किया था तकरीबन 1960 के आसपास। आज दोस्तों वो जो पुराना हाई टच किया तो उसको आराम से ब्रेक किया, उसके थोड़ा ऊपर गया और क्लोजिंग दिया थोड़ा सा नीचे आके, बट एटलीस्ट 1950 के ऊपर फुल स्टेबिलिटी के साथ ही शेयर क्लोजिंग में, जो कि बेस्ट पार्ट था, ठीक है। अच्छा, ढाई साल पुराना हाई ब्रेक किया सामने, होपफुली एफएमसी मीटिंग में एक ना एक बार इस साल खत्म होने से पहले रेट कट आपको दिखाई दे सकता है। सामने चुनाव भी है, डोनाल्ड ट्रंप की सरकार अगर बन गया तो IT sector में भी एक अच्छा खासा मूवमेंट होगा। अब सवाल बनता है कि सर इस सारे शेयर में क्या करें, because आज के रेट में ना केवल Infosys, अगर आपने देखा होगा कि एचसीएल टेक्नोलॉजी के अंदर भी अपना ऑल टाइम हाई को टच देखने को मिला, शेयर उसी लेवल पे क्लोजिंग भी दिया पहली बार 1800 पे ऊपर। आज के रेट में Infosys के अंदर डिलीवरी परसेंटेज भी काफ़ी अमेजिंग था, 65% के आसपास। तो मतलब बड़े इन्वेस्टर्स खूब यहाँ पे धीरे धीरे करके माल उठा रहा है। तो सिंपली बात है, देखिए एक बड़े कंपनी लास्ट ऑलमोस्ट दो तीन महीने के अंदर थर्टी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया। मैं आपको दिखा, ये देखिए फोर्टी परसेंट के आसपास, थर्टी परसेंट मैं कम बोल दिया, थर्टी नाइन परसेंट के आसपास रिटर्न देने के बाद तो I think अभी आपको थोड़ा वेट कर जाना चाहिए। जबकि मैं आपको लास्ट ईयर 2023 में जब शेयर में मल्टीपल टाइम क्रैश हुआ था यूएस मार्केट की वजह से और यूएस इकोनॉमी की वजह से, तब मैं आपको सब, सबको बार बार कहा था कि देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स बनिए। आप देख लीजिए ना इसके भीतर कितना सब कुछ हुआ, उसके बावजूद भी सिक्सटी परसेंट की शेयर रिटर्न दिया है, वो भी हाई डिविडेंड यील्ड के साथ, क्योंकि डिविडेंड अच्छा मिला है शेयर होल्डर को, ठीक है। तो ये सिंपली बात है, शेयर इतना चल चुका है, अभी थोड़ा वेट कर जाइए, और क्योंकि शेयर ओवरबॉट जोन पे भी है, या तो 2000 के ऊपर ब्रेक करके निकल जाए तब इन्वेस्ट करना, या तो शेयर नीचे की तरफ आए एटलीस्ट 1850 तो आने देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखा जाएगा जो भी होगा, ठीक है। मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, सिंपली बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा नेक्स्ट हम बात करेंगे आईपीओस की जीएमपी। चलिए फटाफट देख लेते हैं कौन सा आईपीओ कितना परसेंट प्रीमियम चल रहा है। बहुत सारा आईपीओ ओपन हो रहा है अभी, मतलब आईपीओ का मार्केट तो फुल एकदम गर्म है।
Shri Tirupati Bala Shri Tirupati Balaji IPO sorry premium चल रहा है 9.64% के आसपास। आ, उसके बाद Mac conference and event BSE SME IPO 88% की premium, Namo e waste management 58% की प्रीमियम, नेचर विंग हॉलीडे 60% की प्रीमियम, उसके बाद zero zero Gala precision engineering 50% की प्रीमियम, बाजार स्टाइल रिटेल आज से सॉरी आज सेकेंड डे था, चार पाँच गुना के आसपास सब्सक्रिप्शन मिला, 14% की premium, travel and rental BSE SME IPO पचपन परसेंट की प्रीमियम, इकॉस मोबिलिटी मिलन आईपीओ सैंतालीस परसेंट की प्रीमियम, एरॉन कॉम्पोजिट सत्ताईस परसेंट की प्रीमियम, इंडियन फॉस्फेट एक सौ छब्बीस परसेंट की प्रीमियम, जैबी लेमिनेशन एक सौ दो परसेंट की प्रीमियम, प्रीमियम एनर्जीज का लिस्ट होगा बाजार में एक सौ बारह परसेंट की प्रीमियम, मिलन आईपीओ नोटिस करना, वीडल सिस्टम छब्बीस परसेंट की प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट में। लास्ट तो ये जो दो आईपीओ कल दोस्तों तीन तारीख को लिस्ट होगा, सॉरी ये तीन आईपीओ, ये तीनों आईपीओ ही कल तीन तारीख को बाजार पे लिस्ट होगा। ओके नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट सवाल, इरेडा, फिर से घूम फिर के इरेडा, क्या चक्कर है बाबू भैया, शेयर में लगातार गिरावट, क्यों गिरावट हो रहा है? तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि आज की डेट पे आपके पावर सेक्टर में गिरावट हुआ, ये तो चलो ठीक है, एक सेक्टर वाइज आप देख लेना कि tata power वगैरह R E C P F C भी आप देख सकते हो, थोड़ा थोड़ा नीचे आके क्लोजिंग दिया। इरेडा में मेन जो यहाँ पे फैक्ट काम किया, फैक्टर काम किया, लास्ट डे एक्चुअली साढ़े तीन बजे के आसपास जो ढाई सौ रुपये की क्रूशियल सपोर्ट लेवल था उसको बेचारा ब्रेक कर लिया, और जिसके बाद एक अच्छा प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, कारोबार आज काफ़ी अच्छा था, जैसे कि वॉल्यूम की बात करें एक करोड़ अड़सठ लाख के आसपास शेयर ट्रेड हुआ, पैंतीस परसेंट के आसपास डिविडेंड, सॉरी डिविडेंड बोल रहा हूँ गलती से, डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला थर्टी फाइव परसेंट के आसपास, ठीक है। तो देखिए सिंपली बात है कि कंपनी अच्छी कंपनी है, बैलेंस शीट अच्छा है, ग्रोथ अच्छा है, बस थोड़ा यहाँ पे वेट कर जाना चाहिए। अब देखिए जिनको वेट नहीं करना, पेशेंस नहीं रखना, वो अपना देख लेते हैं, बट मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा यही, आप लोगों ने देखिए ये तो फेस किया होगा कभी ना कभी कि आप जब भी कोई शेयर को सेल करते हो दो दिन बाद शेयर में तेज़ी होता है, क्योंकि आज की डेट पे ना ये जो सो कॉल्ड दिग्गज ब्रोकरेज, बड़े ब्रोकरेज यही चाहते हैं कि आप लोग ये सारे शेयर में सेल करके निकल जाए और वो लोग परचेस करें, और आप लोग मतलब जाने अनजाने में ये सारे ट्रैप में पा देते थे हो, ये रियलिटी है। आप लोग नोटिस किया होगा कि आप जब भी इस टाइप की शेयर को सेल करते हो ना, नेक्स्ट एक दो दिन के अंदर शेयर में बम्पर रैली होता है, उसके पीछे रीज़न यही है, ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको यही कहूँगा, आपके पास अगर शेयर है हाई हाई लेवल पे आपने बाई किया 280 में, 300 में, कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हो Infosys की शेयर में आपको लास्ट 2023 से कितने बार सजेशन दिया था कि भाई होल्ड कीजिए, होल्ड कीजिए। जो लोग देखते हैं इस चैनल को लास्ट दो साल से उनको बहुत अच्छे से याद होगा, ठीक है। किधर गया Infosys, किधर गया, हाँ ये देखिए शेयर देखिए, ये देखिए आपके सामने ही है, ये देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे रिटर्न दिया है, ठीक है, बड़े कंपनी। तो वही बात है, यहाँ पे ब्रोकर एक्चुअली चाहते ही कि आप भाई आप सेल करके निकल जाओ, तो सिंपली डिसीजन आपके ऊपर है, इतना मैं आपको कहूँगा, होल्ड कीजिए, बस पेशेंस रखो और कुछ नहीं चाहिए।
अच्छा, Mazagon Dock में क्या हुआ? Mazagon Dock यहाँ पे आप देखते हो सेम चीज़, अगर कोई शेयर आपको डेढ़ से दो महीने के अंदर, सिंपली डेढ़ से दो महीने के अंदर डेढ़ सौ परसेंट की रिटर्न दिया, डेढ़ सौ परसेंट, पंद्रह परसेंट नहीं डेढ़ सौ परसेंट पैसा ढाई गुना कवर करके दिया, तो ऑब्वियसली बात है कि डीप करेक्शन आपको दिखाई दे सकता है। और डीप करेक्शन इतना है कि आज के डेट में शेयर तकरीबन थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट रफली नीचे आ चुका है अपना ऑल टाइम हाई से, ठीक है। तो चलो ठीक है, शेयर स्टेबल है चार हज़ार के ऊपर। अच्छा, उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, कुछ एनालिस्ट ने कहा है कि बाई ऑन करेक्शन, मतलब बाई ऑन डिप में जितना हो सके correction R V N L, H L, Mazagon Dock, G R S C N और भी बहुत सारे शेयर को कवर किया कि उसमें बाई करने के लिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से देखिए एनालिस्ट वगैरह ये इसको सब सबको हटाइए। आज की डेट में जो भारत की सिचुएशन है डिफेंस की मामले में काफ़ी बढ़िया है, डिफेंस एक्सपोर्ट लगातार इंक्रीज हो रहा है और मोस्ट इंपॉर्टेंट शिप बिल्डर की केस में बहुत अच्छा काम कर रहा है भारतीय कंपनी, चाहे Mazagon Dock से बात करें, कोचिन की बात करें, गार्डन रिच की बात करें, बहुत बेहतरीन काम करे। उसका प्राइम एग्जाम्पल कंपनी की बैलेंस शीट, जबकि डिफेंस सेक्टर की बैलेंस शीट उतना भी बढ़िया नहीं था, उतना अच्छा नहीं था, खास करके चुनाव की क्वार्टर पे, मतलब जून क्वार्टर पे। उसके बावजूद भी अगर सौ सौ परसेंट के आसपास ग्रोथ रख रहा है प्रॉफिट के अंदर, मार्जिन के अंदर, तो अमेजिंग कंपनी है। तो सिंपली बात है, ब्रोकरेज चाहते ही है कि आप लोग सेल करके निकल जाओ, शेयर प्राइस नीचे आने, अब वो लोग सस्ते वैल्यूएशन में परचेज करेगा और जैसे ही परचेस करना हो जाएगा कोई सेलर्स नहीं बचेगा, तुरंत देखना शेयर में परचेस होगा, स्पाइक होगा, ठीक है। तो ये सारे ट्रैप्स में आपको क्या पा नहीं देना है, सिंपली बात, पेशेंस रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए जाइए, ठीक है। बाकी कोई डाउट्स है कमेंट करके बताइए। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।